तो मैं आपको sequence reconstruct कर देता हूँ, यह पहले मान के चलिए कि signaling से कुछ tempering हुई है, अब tempering sabotage में हुई है या maintenance staff द्वारा हुई है, वो inquiry का विशह है, मुझे ऐसा लगता है कि maintenance staff द्वारा हुई है, लेकिन वो inquiry में सामने आएगा, तो मैं reconstruct करता हूँ, कि पहले मालगाड़ी इस station पे आई, उसको loop line में लिया गया, उसको loop line लेने के बाद, ASM का काम है कि जो route loop line को set है, उसको main line की तरफ set कर दे, जो की खाली थी, अब उसने ऐसा किया या नहीं किया, ये भी inquiry में पता चलेगा, लेकिन ठीक उसी समय, signaling के staff, maintenance में मान लीजे, ये काम कर रहे थे, तो उन्होंने कुछ tempering नहीं कहें, उन्होंने अपना shortcut method लगाया, maintenance को जल्दी करने के लिए, ऐसा होता है कभी-कभी, और उसकी वज़े से, indication station master को ये मिला कि जो अब route है, वो main line को set हो गया है, अब अगर उसमें set किया, और बिना set हुए उसे indication मिला, तो उसकी गलती नहीं कही जाएगी, अगर उसमें set नहीं किया, और उसके बिना कुछ किये ही, ये indication आ गया कि main line को route set हो गया है, तो उसकी culpability है, बहराल हुआ ये, कि route जो है loop line को set था, और signaling दिखा रही थी कि train को main line पे जाना है, तो driver की कोई गलती नहीं है, driver full speed, 130 km जैसा मैंने सुना है, उसके आया, और बजाए main line पे जाने के loop line में चला गया, और उसके बाद या तो वहीं derail हुआ, या आगे जाके टकर मार के derail हुआ, वो important नहीं है, उसके बाद इतना बड़ा हादसा, यश्वन पूर ट्रेन भी दूसरी main line पे जा रही थी, उस अब inquiry में ये reveal होगा कि ये tampering या ये जो shortcut method और maintenance जो भी कहिए, ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, station master के साथ collusion में हुआ, या भी ना उसके collusion में हुआ, या एक distant possibility है कि कोई sabotage तो नहीं है इसमें, जो मुझे नहीं लगता, लेकिन possibility rule out नहीं की जा सकती, एक मोटी बात ये समझे कि train किस route पे जाएगी, ये driver के हाथ में नहीं होता, ये track उसको जहाँ ले जाता है, वहाँ हो जाता है, और ये safety बनी रहे कि एक ही line पे दो trainे एक साथ नहीं आ जाएं, चाया station में या main line में, इसके लिए एक set of interlocking होती है, which ensures कि जो आप signal जिसको दे हैं और जो route set कर रहे हैं, दोनों में सामंजस्य हो, conflicting नहीं हो, तो उसमें interlocks काम आते हैं और इस पूरी इस system को electronic interlocking या कोई भी interlocking कहा जाता है, इंटरlocking failure तो हो सकता है, लेकिन fail होने पे वो safe mode में जाएगा, उसमें वो accident की situation नहीं पैदा होगी, equipment तो fail हो ही सकता है, है रहा हूँ कि tempering का case है, यहने कि आपने कोई shortcut लगाया method में या आपने criminal किसी intent से कोई tempering की, अब यह investigation में पता लगेगा.